स्टूडेंट्स वेलकम टो माई चैनल एडी नॉलीज हाउस मैजिक स्टूडेंट्स आपको पता है चोधरी चरण सिंग इउस्टी ने डेट सीट जारी कर दिये आपके जो एक्जाम से वो स्टार्ट होने वाले यूजी पीजी सभी प्रोग्राम्स के फास्ट यर, फाइनल यर, फास्स सेम, सेकिंड सेम सभी परिक्साय स्टार्ट होने वाली है 10 अप्रेल 2021 से आप सभी तयारी में लगे हुए हो बट आज यूपी गोर्मेंट ने पंचायत चुनाव की डेट की घोशना कर दिये जो एक बहुत बड़ी समश्या पैदा हो गई है सभी चात्रों के लिए जी हां सभी चात्रों के लिए ये समश्या बन सकती है यूपी में जो चुनाव होगे वो चार चर्णों में होगे जो ये पंचायत चुनाव है ये 15 अप्रेल से स्टार्ट होने वाले है तो दोस्तों आपके एक्जाम भी 10 अप्रेल से स्टार्ट होन है कि सकिस दिन कहां पर एलेक्शन होगे पंद्रह अप्रैल को परत्रम चरण का मतदान होगा उन्हीं एप और जचरण अप्रैल को लास् चुनाव युटी में होने वाले तो ये जो चार तिती है इसमें जो भी चरन सिंग उन्यूरस्टी के एक्जाम्स होगे उन्हें करा पाना मुस्किल हो जाएगा चरन सिंग उन्यूरस्टी को जी हाँ ये decision final decision युनिवस्टी ही लेगी कि इन exams को postpone किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा अगर ये postpone होते है तो कब होगे अगर ये exam postpone होते है तो आपके जो सभी exams है वो delay हो जाएगे और युनिवस्टी की जो planning है जून तक सभी programs का result देने की वो कही न कहीं प्रभावित होती नजर आएगी तो कहीं न कहीं जो बच्चे तयारी में लगे हुए है उनके लिए ये खुसकबरी नहीं है इससे आपका जो exam schedule है वो डिस्टरब होने जा रहा है CCS उनिवस्टी ने इन सभी चुनाओं की जो date थी इनको ध्यान में रखने से पहले ही date जारी कर दी है तो अब देखने वाली बात यह होगी कि जो उनिवस्टी है वो क्या decision लेती है इन चुनाओं की date को ध्यान में रखकर क्या इन exams को वो कराएगी या postpone करेगी अगर postpone करेगी तो कब कराएगी और फिर आपका जो result है वो delay होना ही होना है तो दोस्तों अब देखते हैं जब भी उनिवस्टी के तरफ से कोई guidelines आएगी या कोई संसोधन किया जाएगा date seat में तो मैं आपको जरूर बताऊंगा मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले और इस वीडियो को like और अपने सभी friends के आपने शेयर करना ना भूले इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद